GIT की स्मार्ट क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज की क्लास में हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में सीखने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में बात करें तो ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2021 के पैकेज के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं। और इस समय का लेटेस्ट वर्जन आपका 2021 का चल रहा है, जिसमें कि बहुत सारा आपका एक्स्ट्रा फीचर्स आपका दे रखा है, वही हम आज की क्लास में बताने वाले हैं। तो जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में बात करें तो ये माइक्रोसॉफ्ट की कंपनी एक प्रकार की अमेरिका की कंपनी और एक प्रकार की ये बिल गेट्स की कंपनी और इसके अंतर्गत कौन कौन सा पैकेज आता है तो MS Word इसी के अंतर्गत आता है, Ms Excel इसी के अंतर्गत आता है, एमएस पावर पॉइंट इसी के अंतर्गत आता है, एमएस एक्सेस इसी के अंतर्गत आता है और प्लस एमएस आउटलुक भी इसी के अंतर्गत आता है। ये सब हमारे एमएस ऑफिस के ही हिस्से हैं, एमएस ऑफिस के ही पैकेज हैं, जिसमें कि हमको आज की पहले दिन की क्लास यानी कि MS Word की क्लास से स्टार्ट करना है। और सबसे पहले यहाँ पे एमएस ऑफिस के बारे में बात करें तो ये एमएस ऑफिस देखिए, इसके बहुत सारे मतलब कि इसके तो बहुत सारे मतलब वर्जन क्रिएट हुए, जैसे कि आपका 2013 भी रहा है, 2010 भी रहा है, आपका 2007 भी रहा है, समझ में आ रहा है ना। लेकिन आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं ये कौन सा है, 2013, जो कि इस समय की सबसे ज्यादा अगर देखा जाए 2021 से तो बोले हैं, इस समय की क्लास हम लोग 2021 में पढ़ने वाले हैं। और 2021 में 2013 की अपेक्षा बहुत सारा अलग अलग फीचर्स आपका दे रखा है। जैसे आपने नाम सुना होगा एआई के बारे में, एआई का पूरा नाम होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आई एआई ने आज हमारी कामों को आसान किया है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो काम हमारे Computer Computer से अगर हम करेंगे तो जो काम हमारा करने में आधे घंटे का समय लगेगा, सोचिए कि अगर आप वो एआई के माध्यम से करेंगे तो 10 से 5 मिनट में आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना। तो ये नई टेक्नोलॉजी और वो भी 2021 के एमएस ऑफिस में ये आपका अपडेटेड आया है, जिसका प्रयोग बहुत ही ज्यादा मतलब इसका प्रयोग हो रहा है, बड़ी बड़ी कंपनियों में इसकी बहुत ही ज्यादा रिक्वायरमेंट हो रही है। फॉर एग्जाम्पल कि आपको MS Word पे अगर आपको रिज्यूम बनाना है तो रिज्यूम बनाने में कम से कम टाइम लगेगा, तो मान के चलिए कि 10 से 20 मिनट का टाइम लग जाएगा, लगेगा ना। लेकिन वही अगर आप एआई के माध्यम से बनाएंगे तो मात्र 1 से 2 मिनट में रिज्यूम बन करके आपका रेडी हो जाएगा। या फिर मान के चलिए कि आपको जो है आपको एक एप्लीकेशन लिखना है, चाहे वो आपका लीव एप्लीकेशन हो, या फिर मान के चलिए कि बैंक में अपना अकाउंट ओपन करवाना है, उसके लिए एप्लीकेशन आपको टाइप करना हो, इसके लिए टाइम लगेगा कि नहीं लगेगा। लेकिन वही काम अगर आप एआई के माध्यम से करेंगे तो बहुत ही कम समय में हो जाएगा। और जो 2021 के सॉफ्टवेयर में हम लोग सीखने वाले हैं, समझ में आ रहा है ना? क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियां एआई का प्रयोग करके और आज ये काम को आसान कर पा रही है। आप सोचिए, नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग अगर हम एआई का प्रयोग नहीं करेंगे तो आपका किसी भी कंपनी में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। और ये जितनी भी नई टेक्नोलॉजी आती है, ये नई टेक्नोलॉजी के बारे में अगर आपको जानकारी नहीं होगा तो आप ये समझिए कि Computer भी पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। तो ये नए पैटर्न पे अगर हम बात करें तो ये नई टेक्नोलॉजी जो अपने इंस्टीट्यूट में जो आपको शेयर किया जा रहा है, तो एमएस ऑफिस में एआई के माध्यम से हम लोग एमएस ऑफिस पढ़ा जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। समझ में आ रहा है ना? तो वही इसमें बहुत सारा पैकेज आपका दिया है, MS Word भी आपका दिया हुआ है, Ms Excel भी आपका दिया है, एमएस पावर पॉइंट भी आपका दिया है, एमएस एक्सेस भी आपका दिया हुआ है और एमएस आउटलुक भी दिया हुआ है। ये सब हमारे किसके पैकेज हैं? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के पैकेज हैं, जो हमारे यहाँ की कंपनी नहीं है, ये अमेरिका की कंपनी है। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट जो पेंट है वो भी अमेरिका की सॉफ्टवेयर है, वो भी अमेरिका की कंपनी की वो है सॉफ्टवेयर है। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट पेंट को ऑफिस मतलब वहां पे एक प्रकार से अगर देखा जाए तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के नाम से जाना जाता है। लेकिन ये जो हमारे पढ़ना है ये हमारे सारे के सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। कौन सा सॉफ्टवेयर है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। क्यों और कैसे? तो ये सारे सॉफ्टवेयर को हमको इंस्टॉल करने की रिक्वायरमेंट आती है। किसकी अपेक्षा? एमएस पेंट की अपेक्षा। अगर आप नया सिस्टम खरीदेंगे तो एमएस पेंट तो आपको इंस्टॉल तो करना नहीं है, वो इंस्टॉल होकर के मिलता है। लेकिन ये ऐसे पैकेज होते हैं, ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, जिसको कि हमको क्या करना होता है? इंस्टॉल करना होता है। कोई दिक्कत? तो चलिए वही हम MS Word के बारे में आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले क्वेश्चन ये बनती है कि सर हम MS Word को हम स्टार्ट कैसे करेंगे? कोई भी सॉफ्टवेयर के बारे में आप पढ़िए, ये सबसे पहले ये जरूरी होता है कि पहले आप उसकी इंट्रोडक्शन के बारे में आप जानिए। तो मैंने इसके पहले भी आपको बताया, देखिए किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन करने का जो तरीका होता है, सबसे पहले कि विंडो प्लस are दबाते हैं, ये हमारे सामने रन कमांड ओपन होकर के आता है, इसको रन कमांड के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे MS Word आप टाइप करेंगे तो MS Word आपका ओपन नहीं होगा। देखिए ओपन हुआ है तो देखिए यहाँ पे MS Word यहाँ पे नाम को एक्सेप्ट नहीं करता है। ये नाम यहाँ पर जो एक्सेप्ट करेगा वे है आपका विन वर्ड, मैंने लिखवाया भी है। MS Word को विन वर्ड डॉक्यूमेंट के नाम से भी जाना जाता है। तो जब आप विन वर्ड लिख करके आप इंटर करेंगे तो आपके सामने MS Word का पेज कुछ ऐसे इंटरफेस में ओपन होगा। अब इसमें देखिए, इसमें आपका वेलकम टू वर्ड भी दिया है, सिंगल स्पेस भी दिया है, बोल्ड मॉडर्न रिज्यूम भी दिया है, स्नैपशॉट कैलेंडर भी दिया है। लेकिन अगर आपको MS Word पे प्रॉपर तरीके से काम करना है तो इस पे आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेने की आवश्यकता होती है, क्योंकि MS Word को डॉक्यूमेंट के नाम से भी जाना जाता है। तो ये पहला तरीका मैंने बताया जिसके माध्यम से आप MS Word की सॉफ्टवेयर ओपन कर पाते हैं। अब दूसरा ये तरीका है कि सबसे पहले आप यहाँ पे सर्च पे आइएगा और यहाँ पे आप केवल वर्ड लिखेंगे तो भी आपके सामने वर्ड लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ से माउस का लेफ्ट बटन दबा करके और आप इसको ओपन कर सकते हैं।
ये दूसरा तरीका है। और तीसरा ये तरीका है कि आप यहाँ पे माउस का राइट बटन दबाइएगा और यहाँ पे न्यू वाले ऑप्शन पे आना है और यहीं पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा Microsoft Word के नाम से। देखिए यहाँ से अगर आप ओपन करेंगे तो डायरेक्टली MS Word के पेज पे आप चले जाएंगे, कोई दिक्कत। और तीसरा ये तरीका है कि आप यहाँ पे सबसे पहले विंडोज बटन पे क्लिक करिएगा और इसी में, इसी प्रोग्राम में आपका कहीं ना कहीं MS Word का ऑप्शन आ जाएगा। अगर खोजने में दिक्कत आ रही है तो आप यहीं पे सर्च कर लीजिएगा MS Word. MS Word केवल टाइप करेंगे तो आपके सामने वर्ड दो हजार तेरह, दो हजार इक्कीस आ जाएगा। आप यहाँ से ओपन करिए, कोई दिक्कत किसी को? चलिए अब हम कैसे पता करेंगे कि 2021 वाले एमएस ऑफिस में हम काम कर रहे हैं? तो इसको पता करने के लिए सबसे पहले क्या करिएगा, यहाँ पे आपको आना है कंट्रोल पैनल में। कहाँ पे आना है? कंट्रोल पैनल पे आना है और यहाँ पे कहीं प्रोग्राम एंड फीचर्स का ऑप्शन दे रहा है, यहीं पे मैंने क्लिक भी किया, देखिए इसी ऑप्शन पे जस्ट आपको जाना है और यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के नाम से। देखिए देखिए यहाँ पे दिया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्रोफेशनल 2021, समझ में आ रहा है ना? तो ये 2021 वाले सॉफ्टवेयर पे हम लोग काम करना सीखा जाएगा। आप देखिए वर्ड भी पढ़ेंगे तो 2021, एक्सेल भी पढ़ेंगे तो 2021, पावर पॉइंट भी पढ़ेंगे तो 2021 और एक्सेस भी पढ़ेंगे तो 2021, आउटलुक भी पढ़ेंगे तो 2021। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारा फीचर्स आपका दे रखा है। ये सारे फीचर्स के बारे में हम लोग एक एक करके जाना जाएगा। तो इसमें जैसे ही मैंने MS Word स्टार्ट किया है तो यहाँ पे मैंने आपको तरीका बताया जिसके माध्यम से आप MS Word स्टार्ट कर सकते हैं। कोई दिक्कत किसी को? आप देखिए जैसे ही हम MS Word स्टार्ट करेंगे तो ऐसा इंटरफेस हमारे सामने आएगा। चलिए सबसे पहले कि इसकी इंट्रोडक्शन के बारे में हम बात करें तो मैंने इसके पहले भी आपको बहुत सारा इंट्रोडक्शन बताया है। वर्ड पैड में भी इंट्रोडक्शन बताया था, याद है? एम एस पेंट में भी इंट्रोडक्शन बताया था, नोटपैड में भी मैंने इंट्रोडक्शन बताया था और आज की जो क्लास है वो है आपका MS Word. इसमें देखिए सबसे टॉप वाली पट्टी की बात करें तो सबसे टॉप वाली पट्टी का क्या नाम होता है? ये हमारा टाइटल बार होता है। क्या होता है? Title bar. और ये टाइटल बार में यहां से लेकर के यहां तक जो आप हिस्सा देख रहे हैं इसका नाम होता है quick access tool bar. Quick access tool bar क्या होता है? Quick access tool bar. और इसके जस्ट बगल में हम बात करें तो ये हमारे सॉफ्टवेयर का नाम दिया कि आपने कौन सा सॉफ्टवेयर ओपन किया, Microsoft Word. और प्लस इसमें तीन ऑप्शन और भी आपको मिल जाता है, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज बटन भी मिल जाता है। ये तो लगभग सब में कॉमन होता है ना। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो इस वाले ऑप्शन का क्या नाम होता है?
इसको मेनू बार और टैब के नाम से भी जाना जाता है। कभी कभी इसे टैब भी बोला जाता है कभी कभी इसे मेनू बार के नाम से भी जाना जाता है। और प्लस ये सबसे नीचे क्या होता है? रिबन होता है। क्या होता है? रिबन होता है। लेकिन एक चीज केयर करिएगा, रिबन के अंदर अनेक प्रकार के ग्रुप भी पाए जाते हैं। जैसे ये सब ग्रुप हैं एक प्रकार के। क्या है ये सब? ये सब ग्रुप हैं। जैसे आपका क्लिपबोर्ड ग्रुप हो गया, आपका फॉन्ट ग्रुप हो गया, पैराग्राफ ग्रुप हो गया, स्टाइल ग्रुप हो गया, एडिटिंग ग्रुप हो गया और एड इंस ग्रुप हो गया। ये सब एक प्रकार के ग्रुप होते हैं। जो ग्रुप पाए जाते हैं किसमें? रिबन में ग्रुप पाए जाते हैं। आप देखिए सबसे पहले कि यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन यहाँ पे आपका नहीं दिख रहा है, क्या? रिबन, सॉरी रूलर आपका नहीं दिख रहा। यहाँ पे रूलर कहीं दिख रहा है? वर्ड पैड में मैंने आपको रूलर के बारे में बताया था, अब रूलर ऑप्शन दिख रहा है जो इंचेज के टाइप में दिख रहा है, इसको रूलर बोला जाता है। लेकिन आपने ये भी देखिए, मैंने आपको वर्ड पैड में जब बताया था तो केवल टॉप साइड में आपका रूलर दिया हुआ था, लेफ्ट में आपका रूलर नहीं दिया हुआ था। लेकिन इस सॉफ्टवेयर में आपका लेफ्ट साइड में भी आपका रूलर दिया रहता है, ये भी रूलर आपका दिया रहता है। और ये एक प्रकार का आपका ब्लैंक पेज है जिसपे कि आप प्रॉपर तरीके से अपना काम करते हैं, इसको हम ब्लैंक पेज बोलते हैं। और सबसे नीचे वाले पट्टी का क्या नाम होता है? ये हमारा स्टेटस बार होता है, जिसमें कि आपको ये शो करके दिखाता है कि आपने पेज की साइज क्या लिया हुआ। समझ में आ रहा है ना? आपने पेज की साइज क्या लिया हुआ है, ये सारा लैंग्वेज कौन सा है, तो ये सारे के सारे आपके स्टेटस बार होते हैं। बोलिए इंट्रोडक्शन में किसी को कोई दिक्कत? सबको समझ में आया? आवाज नहीं आ रहा है? चलिए, इसमें बहुत सारा ऐसा ऑप्शन दिया है जो ऑलरेडी मैंने आपको वर्ड पैड में पढ़ा रखा, और इसके पहले भी फंडामेंटल पढ़ाते समय मैंने आपको बताया भी था, इसमें पांच पैराग्राफ लाने का जो शॉर्टकट की होता है, यहाँ पे इक्वल करेंगे और लिखेंगे यहाँ पे आर ए एन डी और ब्रैकेट ओपन क्लोज करके हम एंटर करते हैं तो हमारे सामने पांच पैराग्राफ लिखा हुआ मिल जाता है। कोई दिक्कत? लेकिन एक और तरीका है देखिए, जिसके माध्यम से कि आप पांच पैराग्राफ आप इंसर्ट करा पाते हैं। इसका एक और शॉर्टकट की होता है। सबसे पहले इक्वल करिए और यहाँ पे लिखना होता है लोरेम और ब्रैकेट ओपन क्लोज करके एंटर करेंगे तो भी लिखा हुआ टेक्स्ट आपको मिलेगा, ठीक है ना। ये भी आपका ऑप्शन होता है। और मैंने आपको बताया था कि जैसे अगर आप कोई भी नंबर आप यहाँ पे नहीं देंगे तो पांच पैराग्राफ लिखा हुआ आएगा, लेकिन अगर आप इसमें नंबर दे देंगे तो उतने पैराग्राफ काउंटिंग करके उतना पैराग्राफ आएगा। ये टोटली पैराग्राफों की संख्या ट्वेंटी फाइव आएगा। देखिए पेजों की संख्या टोटल दस हो गया।
अब देखिए इसमें अगर हम बात करें सबसे पहले तो हम कैसे काउंट कर पाएंगे कि पैराग्राफों की संख्या 25 है। ये आपके पैराग्राफ वाले ऑप्शन में आपका दिया हुआ, सिंबल भी दिया है, नंबर भी दिया है। पूरे डेटा को कंट्रोल से सिलेक्शन करिए और यहाँ पे आकर के आप इसको आप यहाँ से काउंट करिए टोटल कै गो पैराग्राफ है, कंट्रोल प्लस इंड बटन सबसे लास्ट वाले पैराग्राफ पे जाने के लिए, सही है। तो अगर आप इक्वल रेंट लिखेंगे और नंबर नहीं देंगे तो टोटल पैराग्राफ पांच हो, और जितना नंबर देंगे उतना पैराग्राफ आ जाएगा, कोई दिक्कत? तो ये शॉर्टकट की होती है जिसके माध्यम से हम आसानी तरीके से ज्यादा मात्रा में अपना पैराग्राफ हम इंसर्ट करा सकते हैं। सोचिए अगर आपको दस पेज लिखना होगा तो टाइम लगेगा, और ये शॉर्टकट की, की मदद से वो भी केवल एमएस ऑफिस में वर्ड में ही काम करेगा। अब ये नहीं जाकर के नोटपैड में ट्राई करने लगेगा तब आएगा, या वर्डपैड में ट्राई करेंगे तो आएगा। सारे सॉफ्टवेयर का वर्क अलग अलग होता है, केवल MS Word में ही काम करेगा, वर्डपैड में काम नहीं करेगा। अब चलिए इसमें जो है ऐसा बहुत सारा ऑप्शन दिया है जो ऑलरेडी इसके पहले मैंने आपको पढ़ा रखा है, लेकिन कुछ ऑप्शन इसमें अलग आपको दिया है जिसके बारे में कि आपको जानना है। जैसे देखिए यहाँ पे कट कॉपी पेस्ट आपका दिया हुआ, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया ही है कि अगर ये डेटा मैंने सिलेक्शन किया, अगर इस डेटा को हमको उठा के किसी दूसरे लोकेशन पे रखना है तो यहाँ से हम क्या करेंगे, कट करेंगे। तो कट करने पे ये डेटा यहाँ से गायब हो जाता है, और जहां पर भी पेस्ट करना है कर्सर को वहां पे लेके आइए और यहीं पे पेस्ट पे बस क्लिक कर दीजिए। पेस्ट नहीं हुआ है, ये फॉर्मेट पेंटर था। एक लोकेशन से हटा करके और दूसरे लोकेशन पे अगर आपको डेटा रखना हो तो उसके लिए कट पेस्ट की रिक्वायरमेंट आती है। लेकिन कॉपी का ये प्रयोग है कि जैसे कि कोई ऐसा वर्ड मिल गया जिसको कि आपको बार बार लिखने की जरूरत पड़ रही है, तो सबसे बेहतर है कि कंट्रोल प्लस सी बटन दबा के कॉपी कर लीजिए। यस कमिंग, वहीं बैठ जाओ, वहां तो चार ही लोग बैठे हैं। तो देखिए कंट्रोल प्लस सी बटन दबा के कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद इसके बाद से जहां पर भी ये डेटा आपको पेस्ट करना है बस आप यहाँ पे कंट्रोल प्लस we button दबाते जाएंगे, उतने बार आपका डेटा पेस्ट होता जाएगा। देखिए नहीं समझ में आया? पीछे समझ में आया है? कॉपी एक बार करेंगे लेकिन पेस्ट हम जितने बार चाहेंगे उतने बार कर सकते हैं। और कोई जरूरी नहीं कि MS Word पे ही पेस्ट होगा। आपने अगर यहाँ पे एमएस, अगर आपने यहाँ पे वर्ड पैड भी आपने ओपन किया है तो वर्ड पैड पे भी तो डेटा पेस्ट हो जाएगा। देखिए कंट्रोल प्लस बी, क्या को पैराग्राफ लिखा हुआ है, तीन पैराग्राफ दिख रहा है। देखिए तीन पैराग्राफ दिख रहा है, समझ में आ रहा है ना? तो ये देन है तो बस केवल कॉपी पेस्ट का देन है। हम आसानी तरीके से कॉपी किया हुआ डेटा जितने बार भी चाहेंगे उतने बार हम पेस्ट कर सकते हैं। कोई दिक्कत किसी को? अब चलिए इसमें जो डिफरेंट आपका ऑप्शन दिया हुआ है ये है आपका फॉर्मेट पेंटर, जिसकी शॉर्टकट की control plus shift plus C, control plus shift plus V होता है। अब इसका वर्क क्या है तो चलिए इसके बारे में हम समझते हैं। देखिए सबसे पहले हम आ जाते हैं यहाँ पे MS Word के पेज पे, और यहाँ पे आने के बाद पहले हम कोई हेडिंग दे देते हैं। इसमें भी अभी कोई हेडिंग नहीं है, मैंने यहाँ पे कुछ हेडिंग दे दिया अबाउट Computer. अब चलिए ऐसे ही हेडिंग हम यहाँ पे सेकंड वाले पैराग्राफ पे भी दे देते हैं, अबाउट मॉनिटर। अब देखिए इसके बाद से हम चलते हैं तीसरे नंबर के पैराग्राफ पे, फिर यहाँ पे आने के बाद एक अलग हेडिंग दे देते हैं अबाउट सीपीयू। अब देखिएगा मैंने आपको अंडरलाइन के बारे में बताया था वर्ड पैड में, इसको भी आप सिलेक्शन करिए, और यदि आपको बोल्ड करना है तो control plus B, control B से बोल्ड हो जाएगा, कंट्रोल बी से अनबोल्ड भी हो जाएगा, लेकिन कंट्रोल you करेंगे तो अंडरलाइन लगेगा, अंडरलाइन हटेगा। देखिए इसमें कंट्रोल you करके अंडरलाइन का प्रयोग हम वर्ड पैड में भी बताए थे, लेकिन उसमें हम अंडरलाइन का कुछ कलर नहीं दे पाते थे, लेकिन इसमें देखिए केवल अंडरलाइन का इतना सारा ऑप्शन आपका दिया है। देखिए कोई भी अंडरलाइन आप ले सकते हैं, जैसे कि डबल अंडरलाइन करना हो तो डबल अंडरलाइन आप ले लीजिए। अब इसकी कलर आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि किस कलर में अंडरलाइन दिख रहा है, ब्लैक कलर में, आप सिलेक्शन करिए। अगर आपको रेड कलर में करना है तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसकी कलर को यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, इसकी कलर आप रेड, रेड भी आप ले सकते हैं। आप देखिए रेड दिख रहा है, यहाँ पे रेड कलर भी आप ले सकते हैं, देखिए रेड कलर भी आपका दिया है, तो ये अंडरलाइन का कलर होता है। और इसी के साथ साथ आप इसको सिलेक्शन करिए। सिलेक्शन करने के बाद यदि आपको इसको भी कलर करना है तो यहाँ पे फॉन्ट कलर भी आपका दे रखा है, इसको भी आप रेड कर सकते हैं। आप देखिएगा ये जैसे फॉर्मेटिंग हुआ है सेम सेम हम इस हेडिंग को भी ऐसे बनाना चाहते हैं, इसके लिए हम फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग करते हैं। पर करना क्या है, देखिए सबसे पहले इसमें डेटा को सिलेक्शन करिएगा और सिलेक्शन करने के बाद फॉर्मेट पेंटर पे दो बार क्लिक करिएगा, माउस का लेफ्ट बटन। क्या इसमें एक ब्रश जुड़ा हुआ आपको दिख रहा है? बस यहाँ से लेकर के यहाँ तक ड्रैग एंड ड्रॉप करिए, इसी के जैसा हेडिंग है भी होगा। फिर पेज को आप ऊपर करिएगा, जहां पर भी आप ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे वहां तक हो जाएगा। देखिए इसको भी मैंने खींचा तो ये भी इसी के जैसा हो जाएगा। देखिए अब ये नहीं कि ऐसे पूरा खींच दीजिएगा तो सब ऐसे ही हो जाएगा। देखिए समझ में आ रहा है ना, क्योंकि एक जैसा फॉर्मेटिंग अगर हमको सब पे अप्लाई करना हो, इसके लिए फॉर्मेट पेंटर का प्रयोग हम लोग करते हैं। क्या ये वर्ड पैड में ऑप्शन आपका दिया था? तो ये सारा ऑप्शन इसमें दे रखा है और इसमें ऐसा बहुत सारा ऑप्शन है जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले से वर्ड पैड में पढ़ाया भी है। इसमें स्ट्राइक थ्रू का भी प्रयोग मैंने आपको बताया था, सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट के बारे में मैंने आपको बताया था, एच टू और ए प्लस बी का होल स्क्वायर याद है। इसमें जो डिफरेंस ऑप्शन आपका दिया है ये है आपका टेक्स्ट इफेक्ट एंड टाइपोग्राफी। इसका प्रयोग क्या होगा तो देखिए अब ऐसे क्वेश्चन बनती है कि सर अगर आपने एक बार में ऐसा फॉर्मेटिंग कर दिया है और एक ही बार में ये फॉर्मेटिंग हटाना हो तो कैसे हटाएंगे? तो सबसे पहले पूरे डेटा को कंट्रोल ए से सिलेक्शन करिएगा। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, इसी पे जस्ट क्लिक करेंगे पूरा फॉर्मेटिंग का है, बिल्कुल पहले की अवस्था में। समझ में आ रहा है ना, बिल्कुल पहले की अवस्था में हो जाएगा जिस तरीके से आपने स्टार्टिंग में बनाया था। और फिर कंट्रोल जेड करेंगे तो अंडू करेंगे तो पुनः वापस भी आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जो ऑप्शन आपका दिया है टेक्स्ट इफेक्ट एंड टाइपोग्राफी, इसका प्रयोग क्या है तो देखिए इसका प्रयोग हम करते हैं किसी टेक्स्ट को लिखने के बाद उसकी विशेष फॉर्मेटिंग करने के लिए, जैसे कि दो से तीन कलर में उसको पेंट करना हो, उसमें मान के चलिए कि जो है आपको शैडो भी लगाना हो, रिफ्लेक्शन भी लगाना हो, या और भी जो भी आपको मतलब इसमें मतलब आपकी उसकी फॉर्मेटिंग करना हो, इसके लिए text effect and typography option का प्रयोग हम लोग करते हैं। जैसे यहाँ पे हम एक वर्ड टाइप करते हैं इंडिया, ध्यान दीजिएगा, नहीं अरे नोटपैड में जब ऑप्शन दिया रहेगा तभी तो हो पाएगा, कहाँ ऑप्शन दिया उसमें, चलिए इसकी साइज को हम यहाँ से इंक्रीज कर देते हैं सबसे पहले, देखिए, और इसको कंट्रोल प्लस बी से बोल्ड भी कर देते हैं। अब इसमें बस एक ही फॉर्मेटिंग किया है कि इसकी साइज को मैंने क्या किया, बढ़ाया। अभी देखिए इसमें सिलेक्शन आप करिए, सिलेक्शन करने के बाद आप चले आइएगा टेक्स्ट इफेक्ट टाइपोग्राफी वाले ऑप्शन पे। यहाँ से आप कोई सा भी कलर आप ले सकते हैं। इसमें देखिए अलग अलग फॉर्मेटिंग आप इसका कर सकते हैं। ये सारा फॉर्मेटिंग आपका दे रखा है, अब दिख रहा है। फिर आप ऐसे सिलेक्शन करिए, इसमें और भी ऑप्शन आपका दिया है। देखिए यहाँ पे आउटलाइन की कलर आप चेंज करना चाहते हैं तो आउटलाइन की कलर भी आप यहाँ से बदल सकते हैं। देखिए हल्का हल्का येलो दिख रहा है, समझ में आ रहा है ना। तो ये सब इसकी फॉर्मेटिंग दिया हुआ है। सिलेक्शन करिए और यहाँ पे आने के बाद इसकी फॉर्मेटिंग शैडो भी लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे शैडो भी लगा सकते हैं। कुछ ऐसे इंटरफेस में आपको दिखेगा, देखिए ये शैडो, समझ में आ रहा है। ये सब टेक्स्ट का इफेक्ट दिया हुआ। फिर आप इसको सिलेक्शन करिए, लेकिन हाँ सिलेक्शन बिना सिलेक्शन के ये काम नहीं हो पाएगा, सिलेक्शन करना पड़ेगा। तब यहाँ पे आइए और ये देखिए रिफ्लेक्शन करते हुए कुछ ऐसे दिखेगा आपको, देखिए रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये सब फॉर्मेटिंग आपका दिया है, इसको आप सिलेक्शन करिए और यहाँ पे आप यहाँ से साइडो वाला ऑप्शन यहाँ से आप हटा दीजिएगा। अब देखिए कैसे आपको दिख रहा है रिफ्लेक्ट करता हुआ, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये सारी फॉर्मेटिंग करने के लिए इस ऑप्शन का प्रयोग आप करके देख सकते हैं। और हटाना है तो आप यहाँ से नॉर्मल कर लीजिएगा, पर सिलेक्शन करने के बाद ही। अगला जो ऑप्शन आपका दिया है ये है आपका ग्लो, कुछ शाइनिंग टाइप का सिंबल आ जाएगा। देखिए बैकग्राउंड में कुछ कलर दिख रहा है, यहाँ से आप कोई सा भी कलर आप लगा सकते हैं। देखिए कुछ ऐसे दिखेगा। तो ये सारा इंटरफेस आप चेक करिएगा पर लैब में, ठीक है। ये सारा ऑप्शन आपका दिया हुआ। वही यहाँ पे ग्लो का भी सिंबल मैंने आपको बता दिया। और ये नंबर स्टाइल है, ये अप्लाई होगा तो केवल नंबर पे इंटर करते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ नंबर भी दे दिया। और इसको सिलेक्शन करने के बाद अगर इसमें भी फॉर्मेटिंग करना है, यहाँ पे क्लिक करके इसकी नंबर स्टाइल को भी आप चेंज करिए। अब देखिए कैसे दिख रहा है, हो जाएगा। तो ये सारा फॉर्मेटिंग करके चेक कर लीजिएगा। बाकी ये हाईलाइटेड कलर के बारे में मैंने आपको बताया ही है, और केस चेंज के भी बारे में मैंने आपको बताया था। देखिए लिखा हुआ पूरा टेक्स्ट अगर कैपिटल है स्मॉल में करना है तो कौन सा बटन दबाएंगे, शिफ्ट प्लस एफ थ्री। देखिए shift plus F three, shift plus F three, वही यहाँ पे केस आपका दिया हुआ है। देखिए साइज को बढ़ाने के लिए इंक्रीज और डिक्रीज ऑप्शन का भी प्रयोग कर सकते हैं। एक बार में पूरी फॉर्मेटिंग हटाना है, क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, एक बार में पूरा खत्म हो जाएगा, हो जाएगा। तो इतना लैब में चल के प्रैक्टिकल करिए। शेष हम लोग कल पैराग्राफ ऑप्शन के बारे में जाना जाएगा।